Hello friends, welcome to Nand Kishore classes. आज का लेक्चर बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा क्योंकि आप ये क्वेश्चन देखिए, ये मल्टीप्लिकेशन कितनी जल्दी आप कर सकते हैं सेकंड्स में, बिना बड़ी कैलकुलेशन किए। इस तरह के क्वेश्चन अगर आए, Competitive Exams में अक्सर आते हैं, तो इस तरह की मल्टीप्लिकेशन आसानी से बिना कैलकुलेशन किए कैसे कर सकते हैं, आज हम सीखने वाले हैं और बहुत ही आसानी से समझ आएगा। इस वीडियो को एंड तक अटेंड कीजिएगा और बेसिक कंसेप्ट से शुरुआत करेंगे और इस वीडियो के एंड में ये क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे और आप देखेंगे कि वाकई कितनी इजीली इस क्वेश्चन को किया जा सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं इतनी बड़ी कैलकुलेशन करवाने की बजाय जब कंसेप्ट समझाना है ना, तो बहुत ही आसान एग्जाम्पल से समझाते हैं जिसका रिजल्ट आपको पहले ही पता है, जैसे कि नाइन मल्टीप्लाई एट। अब आप कहोगे सर नाइन मल्टीप्लाई एट तो सेवेंटी टू होता है, ये तो मुझे पता है। I know कि आपको पता है, लेकिन कंसेप्ट समझाना बहुत जरूरी है। करेंगे क्या, कंसेप्ट समझिए। नाइन को अगर मैंने एट से मल्टीप्लाई करना है तो क्या करिए, एट से एक कम वैल्यू ले लीजिए। एट से एक कम वैल्यू क्या होती है, सेवन होती है, होती है ना। एट से एक कम वैल्यू कौन सी होती है, सेवन। सेवन लिख दीजिए। अब इस सेवन को इस नाइन में से माइनस कर दीजिए। नाइन में से सेवन माइनस किया टू, तो यहां पर टू आएगा। कंसेप्ट क्लियर हुआ कि नाइन मल्टीप्लाई एट होता तो सेवेंटी टू है, लेकिन एक अलग तरीके से सेवेंटी टू कैसे लिखना है वो सीखा हमने। सिर्फ यही नहीं, मैं जैसे मान लीजिए एक और करके दिखाऊं, जैसे नाइनटी नाइन को अगर सेवन से करना हो, रूल यही एप्लीकेबल होगा, पर देखिए ध्यान से, नाइनटी नाइन को अगर सेवन से मल्टीप्लाई करना हो, अब सेवन से एक कम, सेवन से एक कम कितना है, सिक्स, राइट। अब इस सिक्स को इसमें से माइनस कर दीजिए। माइनस करना मुश्किल नहीं होगा क्योंकि ऊपर वाली वैल्यू नाइन है, ऊपर वाली वैल्यू नाइन है तो डायरेक्ट माइनस करना होगा, कोई कैरी वाला कंसेप्ट नहीं है। अब आप ये देखिए नाइंटी सिक्स में से नाइन माइनस करना है, नाइन में से सिक्स माइनस करोगे थ्री और नाइन एज इट इज नाइंटी थ्री होगा ना, तो यहां पर नाइंटी थ्री आएगा। अब आप देखो मल्टीप्लाई हुआ इजीली कि नहीं, डबल नाइन को सेवन से किया। अभी कुछ लोग कहेंगे जी आपने तो सिर्फ सेवन से किया है, थोड़ी और बड़ी वैल्यू करके दिखाइए। ये देखिए नाइंटी नाइन को अगर मैं एटीन से करूं, बढ़ते जाएंगे धीरे धीरे और वहां तक पहुंचेंगे और आपको लगेगा ही नहीं कि इतनी बड़ी कैलकुलेशन है। नाइंटी नाइन को एटीन से करना है, रूल सेम रहेगा, एटीन को एक कम कर दीजिए, एटीन को एक कम करेंगे तो क्या बनेगा, सेवनटीन, राइट। और सेवनटीन को बस यहां पर आपने क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है। और सब्ट्रैक्ट करते वक्त जैसे यहां नाइन में से वन माइनस किया एट, नाइन में से सेवन माइनस किया टू, और सीक्वेंस में ही लिख दो, कोई राइट टू लेफ्ट जाने की जरूरत नहीं है, लेफ्ट से करना शुरू कर दो, क्योंकि यहां पर ऊपर सारे ही नाइन है, कोई कैरिंग कंसेप्ट तो है नहीं। तो यहां पर आप सीधा ही नाइन में से वन माइनस किया एट, नाइन में से सेवन माइनस किया टू, तो वन सेवन एट टू answer लिख सकते हैं। मैं और क्वेश्चन करवाता हूं, आप ध्यान से देखिए, धीरे धीरे आप वैल्यूज बढ़ाते जाएंगे, डिफिकल्टी लेवल बढ़ाते जाएंगे और वहां ऊपर तक पहुंचेंगे। थोड़ा और बड़ा क्वेश्चन करते हैं, मान लीजिए डबल नाइन, चलिए जी ये मैंने थोड़ी सी बड़ी वैल्यू ले ली, अब अपने क्वेश्चन के नज़दीक पहुंचना चाहते हैं हम, और इसको आपने मल्टीप्लाई करना है फोर सेवन एट टू से, ठीक है जी, फोर सेवन एट टू से। रूल सेम, मैंने क्या कहा, फोर सेवन एट टू से एक कम वैल्यू कर दीजिए, सब्ट्रैक्ट वन फ्रॉम इट। अगर मैं एक कम करूंगा तो मैं यहां नीचे इसका answer लिख रहा हूं, तो क्या बनेगा, फोर सेवन एट वन। एक कम करूंगा तो ये बनेगा ना, पीछे एट्टी टू है उसकी जगह एट्टी वन हो जाएगा। लेकिन ये जो फोर सेवन एट वन है, मुझे क्या करना है, इसी में से सब्ट्रैक्ट करना है। अब सब्ट्रैक्ट करना कितना को मुश्किल है, इस नाइन के नीचे तो कुछ भी नहीं है तो नाइन एज इट इज, नाइन में से फोर माइनस किया फाइव, नाइन में से सेवन माइनस किया तो कितना आएगा टू, नाइन में से एट माइनस करोगे वन, और नाइन में से वन माइनस करेंगे एट। आप कैलकुलेटर से करके देख लीजिए, यही answer आएगा। तो कंसेप्ट समझ आ रहा है, आ रहा होगा। और अब हमारा ऊपर वाला क्वेश्चन देखिए, अगर तो आपको ये रूल क्लियर हो गया है तो आप अभी ऊपर वाला क्वेश्चन कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है, करके देखते हैं। चलिए ऊपर वाली पूरी वैल्यू में से क्या माइनस करना, मैं answer लिख रहा हूं यहां पर three four seven five eight nine six में से एक कम करना है जस्ट, लास्ट वाले सिक्स की जगह पर क्या हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। चलिए लिखते हैं क्या बनेगा, three four seven five eight nine six की जगह पर फाइव। चलिए पहला काम हो गया। और इसी वैल्यू को हमने ऊपर वाली वैल्यू में से क्या करना है जी, सब्ट्रैक्ट करना है, लेकिन इस वैल्यू को इसके नीचे लिखना पड़ेगा। मैं वैसे यहां पर एक तरीका बताऊं, अगर थोड़ा और क्विकली करना हो तो आप इसको उठा के ना अपने answer को सीधा यहां भी लिख सकते थे, जो माइनस करके आता वो यहां लिख देते। लिख के दिखाऊं और इजी लगेगा। जैसे कि मैंने एक कम करके अभी लिखा ना, मैं अपना answer यहां लिखता हूं। जैसे पीछे वाले सिक्स की जगह पर क्या होगा, फाइव हो जाएगा, बाकी सारी तो सेम रहने वाली है ना, nine eight five seven four three, तो पहला answer तो यही रहने वाला है। अब ऊपर वाली वैल्यू में से इसी को तो सब्ट्रैक्ट करना है, तो मैं सीधा answer में लिख दूंगा। कैसे, जैसे देखो नाइन के नीचे तो कुछ भी नहीं है तो यहां पर नाइन, नाइन में से थ्री माइनस किया सिक्स, नाइन में से फोर माइनस किया फाइव, नाइन में से सेवन माइनस करोगे टू, नाइन में से फाइव माइनस करोगे फोर। चेक करते जाइएगा कोई डिजिट मिस ना हो जाए। यहाँ पर यहाँ हमने फाइव तक कर लिया था, नाइन्टी सिक्स की जगह पे फाइव लिखा, नाइन एज इट इज लिखा, नाइन में से थ्री माइनस किया सिक्स, नाइन में से फोर माइनस किया फाइव, नाइन में से सेवन माइनस किया टू, नाइन में से फाइव माइनस किया फोर, नाइन में से एट माइनस किया तो वन, फिर नाइन में से नाइन माइनस करोगे तो कितना आएगा जीरो, और नाइन में से फाइव माइनस करेंगे तो फोर आएगा। आप ये आंसर देख लीजिए, इतना बड़ा आंसर है, आप कैलकुलेटर पे अगर कैलकुलेटर कर सकता है तो करके देखिए, ये आंसर बिल्कुल ठीक है। तो आई होप आपको ये कंसेप्ट समझ आया होगा। इस तरह की कैलकुलेशंस अक्सर बहुत सारे Competitive Exams में आपको मिल जाएंगी जहां पर ये रूल आना जरूरी है। कई लोग पूछते हैं कि सर सारे नाइन से ही करके दिखा रहे हो, किसी और से करके दिखाओ। अरे भाई और वाली भी ट्रिक्स हैं बेटा, लेकिन जो नाइन वाला सिस्टम है ना ये आपके एग्जाम्स में आता है, इसलिए ये स्पेसिफिक ट्रिक्स करवाई जाती हैं ताकि जिसने ये की होगी वही एग्जाम में अटेम्प्ट कर पाएगा, और जिसने नहीं की होगी ऑब्वियसली उसको मुश्किल लगेगा, इतनी बड़ी कैलकुलेशंस कहाँ करेगा वो। इसलिए इस तरह के क्वेश्चंस आ जाते हैं। आपने अगर ये वीडियो पूरा देखा तो मुझे हंड्रेड परसेंट श्योर है आपको समझ आया होगा। बाई चांस अगर नहीं आया तो वीडियो को दोबारा देख सकते हैं, और अगर कुछ पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, आपको रिप्लाई जरूर मिलेगा। Thank you so much.